आँखों में यादों की आँखों में यादों की बारात लेकर तेरी कनीज तेरे अंदर पे आई मेरे रोंग रोंग में शामिल तू मेरे साउखिब परशद कामिल तो मेरे रोंग रोंग मैं शामिल तू वो लड़की उसकी बेटी है? हाँ साइंग चल सरकार ने बुलाया है तुझे इतनी मुरह इतनी आपकी च्छाओं में बलती है अपनी बेटी को भी अपनी पना में लेने और तुम? हर किसी की जान को कोई न कोई गम रोक की तरह लगा हो दी मैं अपने हिसे का घम पेचान के हर उसका ना में चूता है मैं इसे आपके पास चूटके अपस चली जाओके एम यह कहती है तुझे मुझसे मुझसे मुखबत नहीं देख अभी तुझे याद किया और अभी तरह फोन आ गया ज्यादा खुश मत हो मैंने तुम्हारी मुखबत में फोन नहीं किया किये बताओ मामू केसे है हम अच्छे और याकूब खुशी तो मैंने की नहीं सोचा खुण कर लो इसलिए उसे मैंने मार दिया अच्छा खेर ये बता कि पुपी का घुसा ठंडा हुआ के नहीं अमा को तो पता नहीं क्या हो गया कबीरे हर एके पाउँ चुने को खड़ी हो जाती है मुझे भी पेर चुवाने के लिए हर वक्त जोर भरती रहती है हाँ तो माच चुना पेर क्यों चुती है रहने दे कौन सा मुझे पूरी जिंदीगी यहां रहना है पता है मैं समझती थी अमा का मुर्षद को ये बुड़ा खुड़ा होगा पर ये तो खुबसूरत आदमी है बीवी भी अच्छी है उसकी और मेरी उमर की एक लड़की भी है ये लड़की मुर्षद का और बीवी मुर्षद का नाम इजज़ा से ले ये कौन है चमची है उनकी एक मुझे तो ऐसे लगते जैसे अकपर बाच्छा के दरवार में आ गई हूँ अम्मा आती है तो आए नहीं तो यहां से तो मुझे ले की जाना अरे नहीं नहीं खुपी भी वहां पे नहीं रहेगी बस तुम लोग आज रात की ट्रेन पकड़ो और वहां से रबाना हो अस बहुत हो गई ना दुआ और किती दुआएं चाहिए अम्मा आएं भी ना मुझे तो अपना घर बहुत याद आ रहा है हलो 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 नूर फ्रोज इसका चार्जर तुम्हें घर भूलाई हूँ बात सुनो इस मोबाइल के चार्जर मिलेगा हम तुम्हारी तरह मौडरन नहीं है अंदर गुटी बीपी के पास होता है हर तरह कचान जाके मांग ले उनसे मुझे क्या पता कि कमरा कहां पे है कौन साथ उसरे शहर जाके डूढ़ना पड़ेगा चीरियां चड़के सीधे हाथ हो जाना क्या मुसीबत है एक भी निकी ज़री इसकी री स्टार्ट करके देख लें तुम्हे कैसे बता मेरे खर में है रेली हाँ मैं ठीक कर दूँ शॉर इसमें कोई ऐसी फाइल तो नहीं है जो सेफ ना कियो नहीं तो तुम्हारे पास अपना लैप टॉप है नहीं तो मेरे कसन का है मेरे मामू का बेटा है ये लीजे हो गया तैंक यू सो मच तुम्हें पता है इतने से काम के लिए ये लैप्टॉप जाता मेरी कजन के घर वहाँ से बन के आता वापिस कोई बात नहीं जब तक मैं हूँ आप मुझे बुला लीजिएगा वो मुझे कुछ काम था बोलो आपके पस इस फोन का चार्जर है मैं घर भूलाई हूँ तुम्हें पता है ऐसा ही मुबायल मुझे अबाजी ने पहली बार लेके दिया था तीन साल पहले जब मैं नाइन्थ में थी तुम वो ड्रॉख खो लो और वहाँ से चेक कर लो सारी चार्जर वहीं पड़े ज़ा तो आप खुद खोले मैं हाथ नहीं लगाऊंगी अरे इसमें क्या है देख लो खुदी तुम ऑ्ड़ है यची कर की देखू हाँ हाँ देख लो खुदी चेकर लो थेंक्यू सौमच यूर वेलकाम जा अपनी हसरतों पे आसू बाहा के सोजा जा अपनी हसरतों पे कहीं सुनना ले जमाना कहीं सुनना ले जमाना ए दिल खामोश हो जा अपनी हसरतों पे आसू बाहा के सोजा जा अपनी हसरतों पे आसू बाहा के सोजा मलका आपाउ में मेहन्दी नहीं लगाती क्या नए या दूसरी पाइल खरीद ले या इससे भी उतार बें जोडियों वाला जीवर अकेला नहीं पहना जाता लोगों को शक होता है कि या तो किसी की निशानी है या फिर इंतजार जो आके अधूरी जिन्दगी मुकमल कर ले खामन कहा गया है तेरा कमाने क्या है किधर पर्देश कब कब आता है केया तो लोटा ही नहीं पैसे वैसे भेजता है नहीं कोई भी वास्ता नहीं रखता नहीं नहीं इतना गमगीन गाना गा रही थी मेरी आखों से तो आंसो निकल है तुझे तो खामखा कंपलेक्स हो गया मेरी दूसरी शादी का हलेकर मैं भी तुझे उतनी प्यार करता हूँ जितना मुंतरी से कंपलेक्स होते है मेरी जूती को मेता सजा के तू तीसरी शादी कर खबरदार जो मेरे साथ दिल लगे किरने की कोशिश की तो और चलो ना तो ना ही सही मैं तो अल्ला कौकम मानते हो वे तुझे भी उतनी महबद दे रहा था जितनी मुंदरी को देता हूँ अच्छा छोड़ ये बता कि एहराम सरकार के आते ही दोनों शादियों की तारीख तैह होगी तुझे किसने कहा मुंदरी बता रही थी जूट बोलती है तेरी दूसी जोरू उसे बोल अपने काम से काम रखे जूटिया फाइना फेलाए तुझे को इतनी तापचाड रही है एक घर का रिष्टा है और मैं तो कहता हूँ बड़ी अमा सरकार की खाहिश थी ये दोनों शादिये होनी चाहिए जिस दिन बड़े सरकार अपने घर के फैसले तेरी मर्जी से करने लगे ना उस दिन देना अपना मश्वरा फिलाल चल जा यहां से अच्छा किया है मैंने दूसरी शादी कर ली कम कम वहां जाकर सुका सांस तो लेता हूँ ना तो तो हर वकत काटने को दोरती है मुझे चल जा बड़ाया मुंदरी का मुखपर यहां की बाते बहां लेकर जाता है चल जा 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 अपनी हसरतों पे कितना बड़ा अजाब होती है यह दूसरी औरत भी जानती भी है कि बीवी वाला है फिर भी मौश्का करने से बाज नहीं आती है है बीवी मर्शद लड़की के लच्छन अच्छे नहीं है सैटिंग की हुई है किसी लड़के के साथ वाहयाद वाहयाद बातें करती है मुझे तो शक पढ़ता है भागने वाली थी है किसी के साथ इसकी माँ इसे बड़े इसरार के साथ लेके आ गई है लगती तो ऐसी नहीं है अरे बीबी ये जो शेहर की लड़कियां मुबाइल हाथ में लिए चल रही हैं तो समझें कोई ना कोई दोस्त पलू से बांदे चल रही हैं इसलिए आप हुश्यार रहें ऐसी लड़कियां लखी महल में रहेंगी तो बाकी मलाजमाओं का महौल भी खराब करेंगी वो इस बार फसल से जो हिस्सा आएगा ना तूने मुझे सोने की चांदबालियां बनवाके देनी है मैं ना राबील बीबी और साले सरकार की शादी पे पहनूंगी और चलाओंगी तेरी उस काली जोरू को पर मैंने बड़े सरकार के गर में तो इन दोनों शादियों का जिकर तक नहीं सुना तो क्या मैं जूट बोल रही हूँ? मैंने खुद ये बात अपने कालों से सुनी है मैंने ऐसा कप कहा है? मैं ये सोच रहा हूँ कि ये राज क्या है? एक गरवले कहते हैं के रादा नहीं है दूसरे गरवले कहते हैं के हाँ हो गई है एहराम सरकार के आता ही दोनों शादियों की त्यारिये शुरू हो जाएके रहने दे रहने दे तुझे तो बस भाना चाहिए अपनी पहली बीवी से इश्की पिंगे चड़ाने का मुझे अगर पता थो ना कि वो तेरे दिल से निकली नहीं है तो मैं कभी ये जहर का घूंटना पीती कभी ने करती तुस्से शादी मैं अरे मैं तो जमाने की बात कर रहा था रहने दे रहने दे जमाने की बात जमाने की बात तो अपनी पहली बीवी के साथ ही जाके क्यों करता है भाने ढूंटता ना उसे बाते करने के अरे मुंतरी कमाल करती है तु और मैं काली से ज्यादा तुछ से महबबत करता हूँ अच्छा अब निकला ना तेरे मुझे साचे उससे में ज्यादा महबबत यानि के उसकी महबबत अभी भी तेरे दिल में है है ना तो चल जा ना दफ़ा आपने पहले बीवी के पास और खबरदार जो आज के बाद मुझे अपनी शकल में दिखाईता हूँ तू भी ठीक कहता है दो शादियों माला होता है दुबी का गुत्ता ना गर का ना घाट का मैंने उनके कानों तक ये खबर पहुचवा दी अभी भी मुश्यद के इस हवीली वाले तो हाँ समझे बैठे है अच्छा की है और क्या खबरे है वाँ की अभी तो कुछ खास नहीं है मगर जैसे कोई इत्तला मिली मैं आपके खिर्मन में हाजर करतेंगी वो अभी इस उबैदा अपने घर नहीं गई ना जैसे ही जाएगी मैं उससे मिलने जाओंगी फिर वो सारी इत्तलाएं देगी हमें अम्मा कभीर बाहर पर आने का पूछ रहा है बताना हम कब जाएंगे जो तरे मुर्षिद ने दुआ भी दे दिया है चल अपने घर चलते हैं अम्मा कभीर के रहे कि आज रात की ट्रेंच से निकला हूँ मैं तो केत्यूं के आज ही चलते हैं उसे अपना गर बहुत यादार है बोल केत्यूं कभीरे से क्या हम लोग आ रहे हैं मुरा फ्रोस अगर मैं तुझे और कभीरे को हमेशा हमेशा के लिए अलग करता हूँ तो क्या तुझे उसके बगार रह पाएगी अज़से अलग करना साथी है तो करते है प्रिष्पन का दोस्त है याद तो आएगा ना अगर खुझ से अलग मत करना तेरे बेगर नहीं रह पाओंगी बें बेटिया तो एक नहीं ते अलग होई ही जाती है क्या तेरे मुष्चिद में कबीर से मेरी शादी करने से मना किया है हाँ करी शादी कबीरे से नहीं हो सकती करी शादी आप दो है या अल्ला आप तो राच से भूकी हूँ अब तो अपने घर चली चल या आलला मैं तो राच से भूकी हूँ मा मैं तो यहां मर जाओंगी मुझे यहां का खाना नहीं पसंद खा के तो देख तुझे पता भी है मुझे नहीं पसंद ये पीली दाल ये क्या बना है आज खाने में आपको पता भी है मुझे हर तरह का सालन जहर लगता है तो क्यों लाके भर दिया टेबल पे? तुमसे कितनी बार कहा है कि जो खाना होता है पहले से ओर्डर कर लिया करो एन वक्त पे शोर मत मचाय करो जो मुझे खाना है ना वो आपके जाहिल बावर्शन को तो बनाने नहीं आता अज सारी वो चीज़ा बनी है जिन से मुझे चिड है और आपको पता भी है कि मुझे पीली दाल कितनी बुरी लगती है लेकिन राखे रग दी टेबल पे और ये ये चाहते तो चिकन रोस्ट पे हो सकता था लेकिन नहीं कीमा आलू बनेगा और ये गुडवाले चाहवल आज कल के दौर में गुडवाले चाहवल कौन खाता है आप देख रहे हैं इसका दिमाग कितना खराब हो गया है सुन रहा हूँ मैं ऐसा क्या कहती हूँ बाबा अम्मा की जिदे कि मैं ये सब खाना शुरू कर दूँ मुझे नहीं पसंद ये खाना और ये पता भी है कि मुझे पीली दाल नहीं पसंद लेकिन लाके रख दी इन्होंने टेबल पे किसी भी रिस को इस तरह पॉइंट आउट नहीं करते तुम्हें जो पसंद है वो बनवालो वो खालो अरे हर्गेज नहीं इसका तो दिमाग खराब हो गया है आप भी सोचिए लड़की जात है ज़रूरी नहीं कि जो लाट बाप उठाए वो शोहर भी उठाएगा और आप इसके नखरे उठाना बंद कर दे ताकि इसको अगले घर जाकर कोई मसीबत ना हो मुझे किसी पराएगर में नहीं जाना समझी आप मैं पहले भी मना कर चुकी हूँ भाई ये कौन सा वक्त है इस तकरार का कुड़ी तुम्हें चोबी खाना है तुम वो बनवा लो अपने लिए वो ही खालो क्यों री तु रोज मुरग मसलम खाती है क्या वो तेरी जैसी ओरतों के लिए बड़ी चीज होगा मेरे लिए नहीं ना मेरे जैसी क्या तु कोई नवाब की उलाद है नवाब भी तेरी जैसीं के लिए बड़ा आदमी होगा मेरे बाप के आगे नवाब की भी क्या है सियत अच्छा तु इतने बड़े बाश्या की बेटी है तो यहां क्या कर रही है अपनी खुशी से नहीं बेटी हूँ अम्मा को तेरे मुर्शा से द्वाचा यह थी इसलिए तेरी शक्रत सुपा शाम देखनी पड़ती है ए अदब से सकार ने बुलाया है तुझे देनंग रूम में अपनी इस आफ़त को लेकर पहुझा हम खाना खा लेते फिर आप बलाते वैसे वो क्यों अपनी बेटी को यहां छोड़ कर जाना चाह रही है शेहर में कुछ मसले हैं उसके बच्ची की सिंदगी और इस्ट तोनुई खत्रे में है खेर जोबैदा बता रही थी कि लड़की का चाल चलन कुछ ठीक नहीं है कुसी लड़की के साथ निकल कर जा रही थी शायद इसलिए उसकी माँ से यहां ले आई आप देख लीजिएगा पराई बच्ची का मामला है पराई बच्ची? इस हैवेली की सारी बच्चीयां हमारी आउलाद की तरह हैं बीबी? नजर रखना और बात है और सुनी सुनाई बात पर यकीन कर लेना और बात है आपने इतनी बड़ी बात बगार तस्दीख की यह कैसे कह दी? क्या आपने भी ऐसी कोई बात मैसे उसकी? नई, ऐसी तो कुई बात नहीं है पर ही लिखी जहीन लड़की है हजम नहीं हो रही हमारी मुलाजमा उसे ही कि दिन में सब की सब जल्दे लगी है उससे जिससे देखो उसी को घूर रहा है बस अच्छा तो तुमारी दोस्ती हो गए उसके साथ नहीं पर कैलिबर अच्छा है उस लड़की का आपको पता है बाबा मेरा लैप्टॉप खराब हो गया था उसने दो मिनट के अंदर-अंदर में लैप टॉप सेट कर दिया और केतिय उसके घर में भी है मच्छा है आ रही है सब कर खाना का लिए और फॉने इस चोकरी की नक्सरे पहुत है सरकार, जानने किस गवर्नर की बैटी है, किसी को खातर में नहीं लाती, अभी कह रही थी कि दाल नहीं खाऊंगी मैं गुट, फिर तो मेरी बहन हुई ना सलाम सरकार सलाम करें सलाम बड़े सरकार हाथ जोड़के सलाम करें नहीं नहीं, यह भला हाथ जोड़के क्यों सलाम करेंगी, यह ठहरी लाट साब की बेटी, यह भला बड़े सरकार का अदब कैसे करेंगी बड़े सरकार यह बात बात में मेरे बाप को भीज में ले आती है रहे औरसे में उसका नाम इतनी बाढ़ नहीं सुना था कि यतने एक दिन में से ताने सुन लिए आपके दर से दुआ लेने आयों थे बतमिसी करती है सकार बात बात पह अट जाती है अभी कहरे थी कि अममा तिरे पिर से दूआrando है मैं नहीं मैं इस पात से इंकार नहीं कह रही बड़े सरकार आप अम्मा के मुर्शद है, मेरे नहीं इसने तो आपको कभी देखा भी नहीं ठीक ही तो कह रही है बैचारी इसने तो मुझे कभी देखा ही नहीं खाना खाओगी? शिक्रिया अच्छा ठीक है तुम लोग बैठो वहाँ पे, हम लोग ज़रा खाना खाले आप अच्छा खाले अच्छा आप टाना आप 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 कर दो कर दो तुम उपर बैठ सकती हो अगर चाहो तो वो भूल जाती हो बार बार किया मेरा घर नहीं है तुम इसे भी अपना ही घर समझो तेंक यू बीबी मुश्द बहुत बहुत शुक्रिया भी बीबी मुश्द अरे थैंकी कि में से कर दिया पता नहीं हमारा इंग्लिश बोलना आपको बयाद भी ना लगे अम्मा काली जरा दर आए ये ये प्लेट मुझे जरा दीजे मैं के लिबी जरा खाना डागू आपने देदेजे ये लिजे इने भी देदेजे कैसे सीधी हुई बुडिया और ले मेरे बाप का नाम सामने बैठी तेरे बाप से शिकायत ना कर दी तो मेरा नाम भी नूर अफ्रोज नहीं काना का लो नहीं बेडे सरिकार बहुत-बहुत शुक्रिया नूर फ्रोज हम तुम्हें देख रहे हैं आप या अल्ला, ये मेरे जिगर का टुकडा है, मुझसे बेनियास, अपने बाप के घर में मुरीदों की चौकी पर बैठा, ये कैसी आजमाईश है मेरे परवर्दिकार? आजमाईश है कर दो कर दो दो कर दो खो कर दो कर दो को कि अज़ अंग कर दो कुछ नवे जो अरूम मैं अज़ आट ऑप दो तुम्हेरे साथ रहोगी मेरे कमरे में सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था आज भी है और कल भी रहेगा इस दिल के तारों में मदुर जनकार तुम्ही से है और ये हसीन जल्वा ये मस्त बहार तुम्ही से है इस दिल के तारों में मदुर जनकार तुम्ही से है सेदियों से दिल ये मेरा तेरा तलबगार था आज भी है और कल भी रहेगा एक तो ये पड़ी लिखी मुसीबत पता नहीं कहां से लेकर आगे है मेरे लिए कभी मेरे मुँ में धर्मा में ठीटोंस देती है और हर दो घंडे के बाद मुठी भर के गोलिया दवाईया लेके आजाती है खिलाने के लिए हरे ये कमबख डाक्टर और कितनी दवाएं देंगे मुझे इतनी चीर फाड तो कर लिए इन्होंने नहीं खानी हरे नहीं खानी मुझे ये गरम दवाएं किसी को मेरा ऐसास नहीं है देखो ना पला ये हाफज की मेटरिक पास लड़की के रह मुकरम पर छोड़ दी है मुझे घां हम आए सिया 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 див सिया सिया स्या स्या स्याजी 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 से लए लाज। से लए हुआ हुआ। लए हुआ अब कितना बुखार है सो रात को कितना था एक सो एक और कल शाम को सो और कल सुबा निल्लान में है है ये कहां मर गई अब मलकां जी पीपी मुझे जा जा के वक्त सुबान से क्या अमा बुला रही है जा जी अमा पुतर पुतर देख तो सही पुतर ये पागल लड़की मुझे क्या खिला रही है तुम लोगों ने तो डॉक्टर बना कर इसे मेरे सर में बठा दिया अमा जो दवाईयां डॉक्टर ने दिये है वही तो खिला रही है आपको इसका काम आपको वक्त पे दवाईया देना और भुखार चिर्क करना है कब खतम होगी ये दवाईयां हो जाएंगे अमा हो जाएंगी खतम ये तुमारे बाबा कब आएंगे लहुर से हो जाएंगे अब कहा गाईब होगे ये मल्का हो आपकी फेंकिवे दवाईयां चुन रही है हाँ सुनो इन्हे छोड़ दो नई दवाईयां लेकर आओ मैं अमा को खिलाता हूँ इतनी से अधा दवाईयां पे सेर बन जाती है बिटा अमा कैसी बातें कह रहे हैं पची गाना बातें बस आप प्लीज मेरे दवाईयां खाले भुट्ध प्लीज मेरे बोटा आपकान लुट्धू आपकान कि अमा कैसि दोग्थ इन भाग्पकान प्लाज कान सुट्धू कितनी बेकार है जे लड़की कितनी बेकारश की कितनी बेकार करते की हैं कर दो दो कितनी पिसमया इसे लड़़कीडं़ कितनी अधरना है इसाओना में वड़़कास पुजारमी कारा है झाल झाल वो बड़ी बीबी मुर्शद को शायद इसकी जरूरत नहीं रही रिचादर इस बची के लिए लाकाफी है मौसम ठंडा हो क्या है निकल जाए यहां से अब नहीं जाओंगी तुम अंदर जहां चाहो बैठ जाओ अपनी अमा के साथ लेके मुरीद खाने माज जाय करो ठीक है?